हैलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं ब्लॉग फ्रेंड्स, और कैसे हैं आप सबी लोग, आई ओप आप सब अच्छे होंगे और यहां पर भी हम सब लोग भी बढ़िया हैं, तो फ्रेंड्स, आज है मदर्स डे, आप सबी मेरी यूटूब की महिलाओं को, मेरी बच्चों की और सबकी तरफ से हैपी मदर्स डे और कैसी है सारी मदर्स बढ़िया हैं या किचिन के कामों में और गल्डी कामों में ब्यासते हैं तो फ्रेंड्स अब यह जो बीजी पंद हमारा चलता ही रहता है तो बस आज मैंने यह मम्मी के लिए कुछ साड़ी निकाली है अपनी मम्मी के लिए और इन पर मैं फॉल वगएरा लगाने वाली हूं मैं आपको यह दिखाती हूं प्रेंड्स एक यह साड़ी है इसपर लगाऊंगी यहां नीचे की साइड तो मसीन से लगाएंगे मसीन से इसलिए लगाएंगे कि नीचे की साइड पायल वगेरा में पिछो में फस के जो धागा होता है वो बहुत ही जल्दी टूट जाता है और फॉल उधर जाती है तो न साधी के है फ्रेंट कर देखे कारि यह है भी है है कि यह साधी है तारें है मेरी मम्मी को लाइट पर पसंद है फ्रेंट अभी नहीं शिले हूए है और इसमें से निकला भी नहीं है ब्लाउस इसे निकाल के मैं ही सुलूंगी और बस अज मेरा यही काम है साडियों पर फोर लगाने का तो देखते रहिए और मुझे बताना किस तरीके से फोर लगाना अच्छा रहता है और आपको मेरा यह ब्लोग कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स यह देखिए यह है सारी का सारी में से ब्लाउस इसे में अभी काटके अलग करेंगी और पिर आम लोग सारी में पॉल लगाऊंगी यह ब्लाउस मैंने अलगतर लिया है फ्रेंट्स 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 ताइडर देते हैं और यह है सारी की फॉल अभी ते मैं मसीन से सारी में लगाऊंगी तो फ्रेंट्स यह करीब हम दो ब्लांग छोड़ करके और यहां से फॉल लगाना शुरू करेंगे और यह फॉल है उल्टा सीधा देख लेंगे इसमें और किनारी को यह यहां से धागे निकलते हैं ना फोड़ा से फोल्ड कर देंगे अंदर की साइड और यहां पर बिल्कुल ऐसे किनारे पर शिलाई लगा देंगे मसीन की पक्की शिलाई ताक यह उद्ड़े ना फोल्ड ताड़ी में से जल्डी से काफी टायम तक ठीक से बनी रहती है और यहां उपर की साइड सुई से तुर्पाई करती हैं वह मैं तब करूंगी जब जर्श करती है तो फ्रेंट्स आ गया है इसका फॉल का दूसरा कोना और इसको भी अंदर की साइड ऐसे थोड़ा सा फोल करके नखुन से सैट कर लेंगे ताकि इसमें से धागे बागे निकले ना यह देखिए फ्रेंट्स मीचे की साइड फॉल लगकर तयार हो चुकी है अभी इसी तरीके से मैं यह दूसरी वाली साड़ी पर फॉल लगा लूँ फिर यहां पर तुरपाई करके दिखाऊंगे आपको किस तरीके से तुरपाई करी जाती है फॉल कैसे लगती है एक साइड रख देंगे यह है फ्रेंट्स दूसरी साड़ी इसमें से भी मैं अभी यह ब्लाउज अलग कर लूँगी इसमें से भी ब्लाउज नहीं निकाला है ब्लाउज निकालके फिर इसमें फॉल लगाऊंगी यह है दूसरी साड़ी इसमें लगाने के लिए फॉल यह भी मैंने थोड़ा सा फॉल कर लिया अंदर की साइड और इस तरीके से रखके इसमें सिलाई रादेंगी किनार इपर अच्छे से सेट करके सारी को और कॉल को किसी को भी हमें खींचना नहीं है ताकि जूल बोल ना पड़े हम एक रादें हॉल था हाँ किसी को अवें हम अच्छовал कर प्रंपन के उच्छा इस कर था हाँ प्रेंस यह आगया है दूसरा किनारा इसको भी हम अंदर की साइड ऐसे फोल करेंगे थोड़ा सा और नाखून से सेट करेंगे लोग सिलाई ड़ाएंगे प्रेंट दूसरी फॉल भी लगकर तयार हो चुकी है बजी उपर की साइड ब्रेगे लगानी इसको हम तूई डाले की साइटा से तरपाई करके करेंगे और इस तरह का प्लास्टिक का पट्रा या फिर फाली वाली जो कुछ भी आपके पास हो वह ले सकते हैं यह उपर रखके अच्छे से फॉल लग जाती है तरपाई में बहुत ही छोटे-छोटे टांके लगाने होते हैं ताकि बाहर की साइट साड़ी में दागा बहुत ही कम मामूली सा दिखाई दे ज्यादा बड़ा-बड़ा दिखाई ना दे इस तरपाई करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी अजय कर दे लिए इस वाले पैर से साड़ी के दबा लेंगे और आजय करके फटा फट से फॉल रख जाती है साड़ी इदर उदर हिलती भी नहीं है अच्छे से टाइट हो जाती है यहां पर पगड़के पैर से और यह देखिए दस मिट में साड़ी में फॉल लख के तयार हो जाती है यह देखिए फ्रेंड यहां से मैंने पैर से टाइट से पकड़ रखी है साड़ी और ऐसे पट्टे पर रखके सैट हो जाती है इस पर हमने ना तो कच्छी सिलाई किया यह देखिए बहुत साए लोग मसीन से बहुत बड़ी बड़ी कच्छी सिलाई करके तब लगाते हैं उसमें जोल वोल आ जाती है झाल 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 यह देखिए थोड़ा सा पोना रह गया है बस लग चुकी है इस पर साड़ी पर फॉल इसी तरीके से मैं दूसरी साड़ी पर भी फॉल लगाऊंगी दस मिनिट हुए हैं ज्यादा से ज्यादा दो त्रे मिनिट और पाल तुल लग गए हैं दस मिनिट में पॉल लगके तयार हो जाती है एक साड़ी पर मैंने इस पर कच्ची सिलाई वगेरा खुछ भी नहीं की थी यह देगी फ्रैंड फॉल लगके तयार हो गई सारी साड़ी पर और इधर से राइट साइड से मैं आपको दिखा रहती हूं साड़ी में बिल्बल भी जोल बोल नहीं आई है इसने अच्छी तरीके से फॉल लग गई है बहुत ही कम टाइम में अगर आपको मेरे तरीका पसंद आये हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना फ्रैंड इसी तरीके से मैं अभी दूसरी साड़ी पर भी फॉल लगाऊंगी और उसे लगाने के बाद आपको दिखाऊंगी कि अच्छी देखिए दूसरी वाली साड़ी पर भी फॉल लग चुकी है बस यह थोड़ा सा रह गया है मैं इसे कंप्लीट कर देती हूं अभी जल्दी से तो फ्रैंस यह देखिए साड़ी पर पूरी पर फॉल लग चुकी है और कोई भी जोल वगेरा नहीं आया है साड़ इस दिर में ब्लाउस तयार करना बाकी रह गया है तो इस दिर में ब्लाउस तयार कर दूंगी और ममी पहनेंगी तो फिर मैं आपको पहन के दिखाओंगी ममी को कैसी लग रही है साड़ियां तो फ्रेंड्स आपको मेरे वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और खुस रही है मस रही है सबको राम राम फ्रेंड्स बाई